हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Prakritik gaon में। मैं प्रवीण आप सभी को नमस्कार करता हूँ, प्रणाम करता हूँ, आप सभी को ढेर सारा प्यार। दोस्तों, बहुत से जो है एरिया में बहुत सी अन्य तरह तरह की मछलियाँ होती हैं और बहुत सी एरिया में कई वैरायटी की मछलियों का पालन किया जाता है। जिस एरिया में जिस मछली का डिमांड ज़्यादा हो, जिस एरिया में जिस मछली की पॉपुलैरिटी ज़्यादा हो, उसके हिसाब से लोग अपनी अपनी एरिया में पालन करते हैं। हमारे व्हाट्सएप पर बहुत से हमारे मित्र, बहुत से हमारे किसान भाई ने, बहुत लोगों ने हमसे पूछा था कि सर झींगा मछली के बारे में बताइए। तो दोस्तों, जो झींगा मछली होती है इसको इसको अंग्रेजी में प्रॉन कहते हैं या श्रिम्प कहते हैं। मैं अंग्रेजी इसलिए बता देता हूँ, बहुत से किसान भाइयों को कन्फ्यूजन हो जाती है कि प्रॉन किसे कहते हैं। तो जब जब आप प्रॉन या श्रिंक आता है आप समझ जाइए कि झींगा मछली की बात हो रही है। तो आज हम लोग जानेंगे झींगा मछली के बारे में। दोस्तों, बहुत कम समय में पॉइंट टू पॉइंट बात बताऊंगा ताकि आपको एक एक चीज़ें एकदम क्लियर हो जाए। सबसे बेसिक चीज़ आपको मैं बता दूं कि जो मछली होती है इसका कल्चर सिर्फ सात से आठ महीने का होता है, इतना ही कल्चर होता है। और ये खाने में सिंकिंग फीड खाती है और इसको जब भी आप दाना खिलाएं पैंतीस प्रोटीन से नीचे का दाना मत खिलाइए, पैंतीस प्रोटीन। और इसको जब भी आप डालिए अपने तालाब में पाँच से छः पीस पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से इसको डाला जाता है। आपको मैं बता दूं कि जो झींगा मछली होती है इसमें मेल फीमेल दोनों होते हैं। हाँ, तो जब भी आप पालन करिएगा मेल को अलग तालाब में डालिएगा, फीमेल को अलग तालाब में डालिएगा। दोस्तों, ऐसा मैंने क्यों कहा, क्योंकि इसमें दिक्कत क्या होती है कि जब ये मछली भूखी होती है तो ये भूखी रहेगी तो एक दूसरे को ही खाने लगती है। या कभी-कभी ऐसा होता है कि जितने मेल होते हैं ग्रुप में आकर के किसी एक फीमेल को जो है घेर लेते हैं और उसको खा जाते हैं। तो इसीलिए मेल को अलग तालाब में डालना बेटर होगा और फीमेल को अलग होगा। और दूसरी चीज़, सेलिंग में भी इसका फ़ायदा है। जो फीमेल होती है वो सौ ग्राम पे ही जो है बिकने लगती है और जो मेल होता है वो सौ से डेढ़ सौ ग्राम तक भी होकर तब आपको हार्वेस्टिंग के लिए जाता है। और जो मेल का दाम भी आपको अच्छा मिलेगा, फीमेल से ज़्यादा बेहतर मिलता है। तो इसलिए आप जब भी इसका पालन करिए अलग-अलग तालाब में करिए, आपको फ़ायदा रहेगा। <clears throat> दोस्तों, जब ये झींगा मछली अंडा देती है ना, तो अंडे के बाद इनका ग्यारह लार्वा स्टेज होते हैं जो कि बाईस से पच्चीस दिन में ख़त्म हो जाते हैं। बाईस से पच्चीस दिन में ग्यारहों स्टेज जो है इनका ख़त्म हो जाता है और उसी स्टेज में मछलियों को तालाब में डाला जाता है। इसी स्टेज के अंदर, इसके बाहर नहीं। जब ये स्टेज चलता रहता है उसी में इनको तालाब में डाला जाता है। ये जो झींगा मछली होती है, झींगा मछली के लिए टेम्परेचर मैं आपको बता दूं कि चौबीस से पैंतीस डिग्री बेस्ट माना जाता है। अगर चौबीस से नीचे टेम्परेचर होगा या पैंतीस के ऊपर होगा तो मरने की शिकायत होने लगती है।
तो दोस्तों ये तो हो गई बेसिक जानकारी। अब मैं बात करता हूँ कि खाती क्या है। आपको मैं बता दूँ कि ये शाकाहारी और मांसाहारी दोनों हैं। ये 80 परसेंट शाकाहारी खाती है और 20 परसेंट मांसाहारी भोजन भी खाती है। और शाकाहारी भोजन में जैसे हो गई सरसों की खली, हाँ, राइस ब्राउन मतलब पॉलिश जिसको कहते हैं, और जो मछली का दाना होता है, जो सिंकिंग फ़ीड होता है, वो खाती है। और मांसाहारी में जैसे हड्डियों का चूरा जो होता है, ये बहुत चाव से खाती है। आप लोग सुने होंगे घोघा, घोघा जो होता है, इसको भी ये खाती है। और इनको खाने में आप यकीन नहीं मानेंगे, छोटा झींगा भी दिया जाता है। तो जो छोटे-छोटे झींगे होते हैं उनको भी डाल देंगे तो ये झींगा मछली झींगे को ही खा लेती है। और अंडा, ये सब चीज़ें ये बहुत चाव से खाती है दोस्तों। अच्छा, ये तो हो गई जो खाने की बात। अब मैं स्टॉकिंग डेंसिटी की बात कर लेता हूँ। स्टॉकिंग डेंसिटी कितनी रहनी चाहिए? अगर इसका पालन आप किसी अन्य मछली के साथ कर रहे हैं तो स्टॉकिंग डेंसिटी इनकी दस हज़ार तक रख सकते हैं। अगर इनकी, इनका पालन सिर्फ इन्हीं का पालन कर रहे हैं तो आप बीस हज़ार पर एकड़ के हिसाब से इनका पालन कर सकते हैं। वहीं अगर किसी अन्य मछली के साथ, जैसे बहुत से लोग आईएमसी मछली के साथ भी इनका पालन करते हैं, तो उस केस में थोड़ा इनका जस्ट आधा होता है स्टॉकिंग डेंसिटी, मतलब दस हज़ार पर एकड़ के हिसाब से आपको डालना है। जिस तालाब में इनको डालते हैं आप उसमें बांस या झाड़ फेंक देते हैं तो अंडे देने में इनको काफ़ी जो है अच्छा रहता है। और जब भी आप मार्केट में इनको सेल करने जाते हैं, ये मछली आईएमसी से डबल रेट की बिकती है। जैसे आपकी आईएमसी मछली दो सौ, ढाई सौ किलो पर किलोग्राम बिकती होगी, लेकिन ये चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ, छः सौ तक भी बिकती है। तो अलग-अलग एरिया में ये इनका डबल जो है आईएमसी से इनका होता है, इसीलिए बहुत से लोग करके इसमें अच्छा प्रॉफिट कमाते हैं। लेकिन दोस्तों आप जब भी करने जाइएगा ये ज़रूर देख लीजिएगा कि आपकी एरिया में ये इनकी मछली की डिमांड है कि नहीं। मतलब सेलिंग में जब आप सेल करेंगे तो उस समय तो कोई दिक्कत नहीं होगी खरीदारी में, इसको श्योर करके तभी इसका पालन करिएगा। दोस्तों मैं भी अभी तक नहीं किया हूँ और मैं भी सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा डालूँगा इनको और मैं भी इनका देखूँगा कि क्या है कैसे है। और मैंने, लेकिन मेरे जो ये मित्र है उन्होंने कहा था कि सर इसकी इन्फॉर्मेशन हमको दीजिए, इसलिए हमको बताना ज़रूरी था। और इसमें सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि इनका सीड अच्छे क्वालिटी का नहीं मिलता। अगर आपको सीड इनका अच्छे क्वालिटी का मिल गया तो समझ लीजिए कि आपका कल्चर सफल हो गया। दोस्तों आशा करता हूँ कि आज जो झींगे के बारे में हम लोगों ने जाना पढ़ा वो आप लोगों को पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों को कोई भी कन्फ्यूजन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर पूछ सकते हैं। अगर आप नए हैं दोस्तों तो हमसे जुड़ना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।